यह चेर हटा दूँ क्या? रोलेंग? मैम जिस तरह से समीर हुआंग खड़े सर पे अलिगेशन उलाग रहे हैं और अब चर्टिफिकेट को लेकर एजुकेशन को लेकर क्या कुछ बोलना चाहेंगे? मुझे ऐसा लगता है यह सारे अलिगेशन बेसलिस है इसके साथ हमने बहुत सारे प्रूफ्स अल्रेडी हम दे चुके हैं और यह हमको देने की बिज़रुवत नहीं थी क्योंकि यह उन्होंने कोर्ट में नहीं लगाए एलिगेशन ट्विटर पे लगाए है एक सोशल मीडिया हैंग पे और उसके बारे में हमें एक्स्प्लेनेशन देने की हमारी कोई रिस्पॉंसिमिल्टी थी नहीं लेकिन फिर भी हमने दिये उसकी सारे सर्टिफिकेट्स मेरे फादर निलाओ ने मीडिया के सामने अल्रडी पेश कर चुके हैं लोगों ने वो देखे हैं और आज भी जन्ता समीर के साथ है और अभी भी प्रूव हो चुका है कि कौन फर्जी काम कर रहा है और ऐसे डॉक्यमेंट्स रोज बन सकते हैं कोई भी इंटरनेट से प्रिंट कर सकते है जिस तरह बसूली का उन पे आरोप लग रहा है अभी दुबई का नाम आ रहा है सामने ये कभी मौल्दिर का नाम आ रहा है सामने नहीं मुझे ऐसा लगता है कि एक्स्टॉर्शन अगर समीर को करना होता है तो कपके कर चुके होते आज की डेट में उनके जैसे पॉटलस करियर नहीं है तो मुझे ऐसा कहना है कि वो जैसा काम करें उन्हें करने दीजिए वो एक्स्टॉर्शन के अगर चार्जिस कोई लगा रहा है तो उसके साथ में कोई प्रूफ भी पेश कीजिए कोई electronic proof हो, कोई message हो, कोई Samir Van Kheri का कोई recording हो सिर्फ हम ऐसे नहीं बोल सेंटन तो वैसे मैं भी बोलचेंट सकते हैं, उसने एक्स्टॉर्शन किया फिरी बेसलेस कमेंट्स हैं, इस अगार किसी ने ध्यान देना चाहीं मैं मैं जाना चाहूंग जिसतर से ये अरो आउप लग रहा है बहुत सारे अरूप ऐसे लग रहे हैं, जो उन पे नहीं ये हो रहा है, तो आप क्या अगर पोट में जाएगा ये केस, तो किस तरह से अरिशोप्र नहीं है? समीर जी कभी भी विजिलन से डरे नहीं है, उन्होंने जो भी ओनेस्टी से काम किया है, वो लोगी के सामने उन्होंने पेश किया है, उनको बार बार सरकार ने मेदल्स दे के प्रिस्कृत भी किया है, तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि वो कहीं भी कोई भी लेवल पे उस ची कि वो बिल्कुल भी विजिलन से उनको कोई भी खौफ नहीं है अगर कोई इस केस का गो लोग एक्स्टॉर्शन आंगल देखना चाहरे हैं तो जरूर देखें समीर वांखेडे क्लीर नी बाहर में किलेंगे क्यूंकि वो एक चोटे जाती से आते हैं क्यूंकि वो एक चोटे गौई से आते हैं इसमें कोई शर्म की बात भी Emily मिया उनको क्या लगता है वो सबके सामनी लाएंगे तो वो शर्मा जाएंगे नहीं, उनको बहुत अभिमान है वो कहां से बिलाउं करते हैं उनको अपनी जात का अभिमान है उनके गाव का अभिमान है उनको इस चीज का अभिमान है कि उनकी फादर हिंदू है उनकी ये चीज का भी अभिमान है तभी वो उस position पे है, तो इस चीज़ को challenge करना, इसका मतलब अपने system को challenge करने जैसे है, जिसका भी फाइदा इस चीज़ से होने वाला है, कि वांखेड़ी जी उस seat से हड़ जाए, वो ही कर रहे होगी, पॉन करेगा, तो इस पे किसको पकड़ते है सामीर वांखेड़ी, को अपना ड्रक्स का आरोबार शायद शुरू रखना है, वो लोग कर रहे है, वो लोग की सोची समझेशा, साजिश हो की साज़िशा, आर्यान खान को लेका, जिस तरह से समीर सर ने अपना अपना दिखाया हूँ होने, और इस अब यह आरूफ लग रहा है, कि वो कुछ प कभी भी जांट से बैक आट नहीं किया है, और अगर एक्स्टॉर्शन का कोई प्रूफ है उनके पास, तो वो सामने आए और वो कोट में साधर करेगा, यह नहीं कि हम ट्विटर पे डाल रेंगे, क्या प्रूफ है, उनका कुछ लिखित है, समीर वांकेडे में कि इस बयान